हेलो एवरीवन, आज बनाएंगे गर्मियों का या होली का स्पेशल और healthy drink thandai. वैसे तो मार्केट में बनी हुई thandai इजीली मिलती है, लेकिन एक बार घर पर बनाएंगे तो बाहर का स्वाद इसके आगे फीका लगेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। तो thandai masala बनाने के लिए सबसे पहले एक बोल में लेंगे 2 टेबलस्पून पिस्ता, 1/4 कप खरबूजे के बीज, 2 टेबलस्पून सौंफ, हाफ टेबलस्पून काली मिर्चें, 3 टेबलस्पून सूखी गुलाब की पत्तियाँ, 1/4 कप काजू, 2 टेबलस्पून खसखस, 1/4 टीस्पून केसर और 8 छोटी इलायची। और अब इसमें 1.5 कप पानी डालकर 6 घंटे या ओवरनाइट सोक के लिए रखेंगे। अब 1/4 कप बादाम लेंगे और इसे भी पानी डालकर सोक करेंगे। इसे मैंने अलग से इसलिए सोक किया है ताकि इसे छीलना इजी हो। तो मैंने इसे ओवरनाइट सोक कर लिया है, ये अच्छे से सोक हो गए हैं और बादाम को भी मैंने छील कर तैयार कर लिया है। अब इन्हें एक ब्लेंडिंग जार में डालेंगे और छिले हुए बादाम को भी इसी के साथ डालकर फाइन और स्मूथ पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इसका कितना स्मूथ पेस्ट बना है। इसे आप फ्रिज में एयर टाइट कंटेनर में फिल करके स्टोर करके 2 से 3 दिन तक रखकर यूज़ कर सकते हैं। अब इससे बनाएंगे thandai. तो एक ब्लेंडिंग जार में डालेंगे 3 टेबलस्पून thandai masala और इसी के साथ डालेंगे 1.5 टेबलस्पून पिसी हुई चीनी और 1 कप ठंडा दूध। तो अगर अभी तक भी आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और सामने दिए गए बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी सारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले देखने को मिले। अब इसे एक बार अच्छे से ब्लेंड करेंगे। अब एक ग्लास लेंगे, इसमें 3 से 4 आइस क्यूब्स डालेंगे और अब thandai डालेंगे और अब लास्ट में गार्निश करेंगे कुछ कटे हुए पिस्ते और रोज़ पेटल्स से। तो एंजॉय करें टेस्टी हेल्दी ठंडी ठंडी thandai और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स को खुश करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक आप इसे बनाएं और एंजॉय करें।